नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों बात करने वाले हैं auto SECTOR के दिग्गज स्टॉक्स के बारे में, mothersumi सिस्टम के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप जानते ही हैं कि काफ़ी बेहतरीन स्टॉक्स माना जाता है और अगर बात करें तो पैसा बनाने वाले मामले में तो काफ़ी पैसा जो है पिछले काफ़ी दिनों से स्टॉक्स ने हमें पैसा बना के दिया है। अगर बात करें लगभग पीछे जब तक कोरोना पेंडेमिक के दौरान जो है गिरावट आई थी तब से लेकर अब तक की अगर हम इसमें रिटर्न्स कैलकुलेट करने की कोशिश करें तो काफ़ी मल्टीबैगर रिटर्न्स जो है हमें देखने को मिल चुके हैं। और अभी ये स्टॉक्स जो है लगभग बात करें तो ऊपर एक सौ तीस रुपये के लेवल के ऊपर जाने के बाद में स्टॉक्स में गिरावट आई, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और लगभग जो है एक सौ दस रुपये के आसपास तक जाने के बाद में स्टॉक्स में फिर दोबारा से जो है एक ऊपर की चाल बनती हुई नजर आ रही है। दोस्तों आज हम उसी चाल के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि कौन सा प्राइस टारगेट गारंटेड जो है आपको आने वाले दिनों में जो है देखने को मिलने वाला है। दोस्तों बात करते हैं इसके आज के ट्रेंड के बारे में, किस तरीके का मोमेंटम जो है हमें देखने को मिला है। दोस्तों दो तीन चीज़ें हैं, समझ लीजिएगा स्टॉक्स के बारे में। अगर आप ये चीज़ जान लेंगे तो आपको जो है पैसा बनाने में आसानी रहेगी। सबसे पहले तो ओपनिंग कहाँ पे हुई, लगभग एक सौ सत्रह रुपये के आसपास ओपनिंग हुई। उसके बाद में स्टॉक्स ने अपना लो कहाँ बनाया, लगभग एक सौ सोलह रुपये साठ पैसे के आसपास लो बनाया। तो स्टॉक्स में जो है कुछ खास गिरावट नहीं हुई है। और अगर हाई की बात करें तो लगभग एक सौ बाईस रुपये पंद्रह पैसे के आसपास जो है स्टॉक्स अपना हाई बनाता है। अब दोस्तों मन में दो तीन सवाल खड़े हो रहे होंगे कि अगर स्टॉक्स में जो है बाइंग की भी जाए तो फिर हमें किस लेवल तक और कहाँ तक जो है हम बाइंग करें और हमें जो है काफ़ी अच्छे रिटर्न जो है स्टॉक से कमाने को मिल जाए। अगर आप दोस्तों शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं, अगर आप लॉन्ग टर्म के खिलाड़ी हैं तो काफ़ी अच्छे रिटर्न मिल ही जाएंगे अगर आप लॉन्ग टर्म का प्रोस्पेक्टस रखते हैं। बट अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए कोई पोजीशन क्रिएट करना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छे लेवल पर जो है इस समय स्टॉक्स खड़ा हुआ है। अगर दिन की बात करें तो साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न जो है आपको देखने को मिल चुके हैं। बात कर लेते हैं थोड़ा सा पाँच दिनों के बारे में, किस तरीके की चाल जो है स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली। तो आप देख पा रहे हैं कि लगभग जो है एक सौ दस रुपये के लेवल के आसपास जो है स्टॉक्स ने काफ़ी समय बिताया और बिताने के बाद में एक ऊपर का मोमेंटम जो है फिलहाल में स्टॉक्स के अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है। बात करें दोस्तों अगर गिरावट की तो आप देख पा रहे हैं कि स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिली और लगभग एक सौ तीस रुपये के लेवल से स्टॉक्स लगातार गिरता हुआ चला गया और स्टॉक्स नीचे जाता है लगभग एक सौ दस रुपये के आसपास और वहीं पर जो है अपना सपोर्ट बनाने की कोशिश कर करता है और उसके बाद में जो है एक तगड़ी चाल जो है स्टॉक्स के अंदर बनती हुई नजर आ रही है। दोस्तों आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि एक सौ दस रुपये से लेकर अगर एक सौ बाईस रुपये कोई स्टॉक टच करता है तो कितने परसेंट के रिटर्न यहाँ से जो है आम निवेशकों को मिल गए। अब बात करें सिक्स मंथ के चार्ट के बारे में तो दोस्तों देखो वोलेटाइल तो देखो हर स्टॉक्स मिलेगा आपको और उतार चढ़ाव भी हर स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलेंगे। हो सकता है कि इंट्राडे के अंदर जो है आप पैसा ना कमा पाएँ, पर दोस्तों ये ऐसा स्टॉक्स है कि गारंटेड अगर आप जो है लॉन्ग टर्म का प्रोस्पेक्टस रखते हैं तो इस स्टॉक से आप गारंटेड पैसा कमा लेंगे।
auto SECTOR का दिग्गज शेयर है, कंपनी का बिजनेस प्रोफाइल, बिजनेस मैनेजमेंट सब कुछ इतना बेहतरीन है। इसकी सेल जो है वो भी विदेश में, जिसके पार्ट्स हैं विदेश में जो है एक्सपोर्ट होते हैं, सेल होते हैं। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि कंपनी की प्रोफाइल कैसी होती है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में और रिटर्न्स प्रोफाइल के बारे में कि पिछले कुछ दिनों में किस प्रकार के रिटर्न जो है इस स्टॉक से हम लोगों को मिल चुके हैं। दोस्तों बात करते हैं रिटर्न्स प्रोफाइल के बारे में, तो आप देख पा रहे हैं कि एक सौ सोलह रुपये का लो और लगभग जो है चार परसेंट के आसपास पॉजिटिव रिटर्न्स आपको वन डे के अंदर देखने को मिल चुके हैं। बात करें दोस्तों वन वीक के दौरान जो है किस तरीके की चाल जो है स्टॉक्स के अंदर बनती हुई नजर आ रही है, तो फिलहाल में तो एक गिरावट के बाद में स्टॉक्स में जो है आपको ऊपर का जो है चाल फिलहाल में बनती हुई नजर आ रही है। अगर बात करें लगभग नीचे की तो एक सौ आठ रुपये के आसपास तक जाने के बाद में लगभग फिर भी लगभग दो पर, दो परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल चुके हैं। बात करें अगर वन मंथ के दौरान किस तरीके का मोमेंटम देखने को मिला है, तो लगभग एक सौ उनतीस रुपये पचास पैसे के आसपास तक जाने के बाद में स्टॉक्स में गिरावट बनी और नीचे लगभग एक सौ सात रुपये पचपन पैसे के आसपास तक जाने के बाद में स्टॉक्स में एक पॉजिटिव पॉजिटिव ट्रेंड जो है दिखाई दे रहा है। बात करें वन ईयर के दौरान जो है किस तरीके का मोमेंटम रहा है, तो दोस्तों जिन लोगों ने यहाँ पर माल उठा लिया उनकी तो खैर चांदी है। बाकी जो है अगर जो लोग यहाँ भी अगर निवेश करना चाहते हैं, लगभग बात कर रहे हैं एक सौ बीस रुपये नब्बे पैसे के आसपास, तो अगर जो है एक सौ सत्रह, एक सौ अट्ठारह रुपये के आसपास अगर ये स्टॉक्स आपको मिलता है तो आप जो है डेफिनेटली जो है स्टॉक्स के अंदर बाई कर सकते हैं, क्योंकि आपको ये काफ़ी तगड़ा रिटर्न जो है लगभग बात करें कहाँ तक, एक सौ पच्चीस रुपये तक। दोस्तों आप इस चीज़ को नोट कर लीजिएगा, एक सौ पच्चीस रुपये तक के टारगेट जो है आपको शॉर्ट टर्म में आसानी से डेफिनेटली देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं पाँच साल के दौरान किस तरीके का मोमेंटम इस स्टॉक्स के अंदर हमें देखने को मिल चुका है। तो दोस्तों फिलहाल तो जो है स्टॉक्स अभी गिरावट का जो है इसमें दिखाया जा रहा है, बाकी जो है पॉजिटिव ट्रेंड बना है। तो पहला टारगेट स्टॉक्स के अंदर जो है लगभग अपना एक सौ पचास रुपये का लेवल जो होगा उसको क्रॉस करना होगा, और अगर एक सौ पचास रुपये का लेवल जो है क्रॉस करता है स्टॉक्स तो लॉन्ग टर्म में जो है आपको और भी अच्छे लेवल्स जो है देखने को मिल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके फंडामेंटल्स के बारे में, वो चीज़ जाननी बहुत ज़रूरी है। कंपनी के किस तरीके से प्रॉफिट और किस तरीके से जो है फिलहाल में बनते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों अगर बात करें तो रेवेन्यू की, तो कंपनी का रेवेन्यू जो है ईयर बाय ईयर जो है लगभग बढ़ता जा रहा है। हर साल की अगर बात करें दो हज़ार बीस की बात करें तो लगभग तिरसठ दशमलव आठ, और अगर पिछले साल की बात करें तो उसमें जो है थोड़ा सा इसमें जो है इस साल के मुकाबले में थोड़ी गिरावट दिखाई दे रही है। और बात करते हैं अगर प्रॉफिट की, तो प्रॉफिट में किस तरीके का इंक्रीजमेंट देखने को मिला है दोस्तों। जैसे कि आप जानते ही हैं कि जि-, जितनी भी सारी इनकी सेल्स वगैरह है, अभी लॉकडाउन हो गया था तो सारी चीज़ प्रभावित हो गई थी। अब धीरे-धीरे करके जो है इसके अंदर रिकवरी जो है आना शुरू होगी। आने वाले दिनों में जो है आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न जो है इस स्टॉक्स में देखने को मिलेगा। अब बात करें दोस्तों इसका इसके फाइनेंस शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में, तो आपको जो है दो तीन चीज़ें समझ में आ जाएंगी। सबसे पहले देख लेते हैं कि प्रमोटर्स की कितनी होल्डिंग है। लगभग इकसठ परसेंट के आसपास जो है प्रमोटर्स की होल्डिंग है। और ये जो येलो कलर की आपको लाइन दिखाई दे रही है ये प्लेज होल्डिंग है। लगभग सात परसेंट के आसपास जो है प्लेज होल्डिंग है, इस कंपनी पर कर्जा है। फिलहाल में ये चीज़ नोट करने वाली है। और बाकी बात करें म्यूचुअल फंड्स की कितनी होल्डिंग है, लगभग दस परसेंट से ज़्यादा की, लगभग ग्यारह परसेंट के आसपास म्यूचुअल फंड्स ने अपनी खरीदारी बना रखी है।
बात करें दोस्तों डीआईएस के बारे में तो तेरह परसेंट से ज़्यादा की डीआईएस की होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो लगभग जो है साढ़े पंद्रह परसेंट के आसपास जो है एफआईएस की जो है इसमें होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है। अब बात कर लेते हैं, ये आंकड़े हैं लगभग जून 2020 के। अगर बात करें मार्च 2020 के तो दो तीन चीज़ें हैं ये समझने वाली हैं। म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग थोड़ी सी घटती हुई नज़र आ रही है और जो प्लेज का आंकड़ा लगभग कितना था, आठ परसेंट के आसपास मार्च 2020 में, और अगर बात करें जून में तो लगभग जो है सात परसेंट के आसपास जो है फिलहाल में दिखाई दे रहा है, जो कि पॉजिटिव साइन है। दोस्तों ये चीज़ सोचने वाली है कि अगर स्टॉक्स के अंदर प्लेज होल्डिंग घटती हुई नज़र आ रही है तो कहीं ना कहीं जो है कंपनी अपना कर्जा कम कर रही है। अब एक नज़र डाल लेते हैं दिसंबर 2019 के आसपास तो प्लेज होल्डिंग कितनी थी, लगभग पाँच परसेंट के आसपास, उसके बाद में आठ परसेंट हो गई और फिर उसके बाद में जो है प्लेज होल्डिंग थोड़ी सी घटती हुई दिखाई दे रही है। तो ये उतार चढ़ाव फिलहाल में चल रहे हैं। बाकी जो है अगर बात करें म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग की तो फिलहाल में जो है म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग भी आपको जो है कि स्टेबल से दिखाई दे रही है। दोस्तों ज़्यादा लॉन्ग टर्म का अगर प्राइस का अनुमान लगाया जाए तो ये तो नहीं कह सकते कि एकदम जो है स्टॉक्स प्राइस जो है आपको दो सौ रुपये पर पहुँचता हुआ नजर आएगा। बट दोस्तों अगर लॉन्ग टर्म का प्रॉस्पेक्टस है, कंपनी बहुत अच्छी है, फंडामेंटल्स बहुत अच्छे हैं, बाकी उतार चढ़ाव तो हर कंपनियों में जो है चल देखने को मिलते रहते हैं। दोस्तों अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.